Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 6 के कंप्यूटर के एक और चैप्टर के question answers को, जो कि आपका चैप्टर टू है मोर ऑन विंडोज़। तो इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन जो है मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं। अगर आप लोगों ने इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन वाली जो वीडियो है वो नहीं देखी है तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। उस वीडियो का लिंक जो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में जो हम इस चैप्टर के सारे के सारे question answer को डिस्कस करेंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले इस चैप्टर के फिल इन the blanks को। तो यहाँ पर अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर वन की, तो यहाँ बोला गया है dash allows you to sign in into your system using data like fingerprint, face और आयरिस रिकॉग्निशन। तो इसका मतलब है कि विंडोज़ टेन में जो है कौन सा ऐसा फीचर है जिसकी हेल्प से जो है आप फिंगरप्रिंट, फेस को या फिर जो है आयरिस रिकॉग्निशन को सेट कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका Windows hello. Windows hello feature होता है जिसके हेल्प से आप ये काम कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो इसमें बोला गया है dash refers copying song from C D D V D to a computer. मतलब कि सी डी या डी वी डी से जब आप कॉपी करते हैं सॉन्ग्स को कंप्यूटर में तो उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? तो यहाँ पे आ जाएगा आपका रिपिंग। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रिपिंग। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है different style of writing characters in specific style are known as. भाई करेक्टर्स को लिखने के डिफरेंट राइटिंग स्टाइल जो होते हैं तो उनको आप क्या बोलते हैं? तो उनको बोला जाता है फोन्ट्स। इसका आंसर हो जाएगा फोन्ट्स। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला जा रहा है dash is used to remove the unnecessary file from a computer hard disk. भाई किसकी हेल्प से जो हम अननेसेसरी फाइल्स को जो है रिमूव कर सकते हैं हार्ड डिस्क से? तो इसका आंसर हो जाएगा disk clean up. Next question की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला जा रहा है dash allows you to change Windows ten into a touch friendly interface called the tablet mode. तो इसके कहने का मतलब है कि विंडोज़ टेन में ऐसा कौन सा फीचर है जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, टच मोड में भी वर्क कर सकते हैं, मतलब कि उसको टैबलेट मोड भी बोला जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कॉन्टिनम। कॉन्टिनम फीचर की हेल्प से हम ये काम करते हैं, जो कि मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा चुका हूँ। तो ये कंप्लीट कर लिया हमने इस चैप्टर का सेक्शन ए। अब बात करेंगे इस चैप्टर के सेक्शन बी की, जिसमें कि है ट्रू फॉल्स। तो चलिए इन ट्रू फॉल्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले ट्रू फॉल्स की बात करते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है you can drag and drop app from one desktop to another in task view pane. तो इस स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा ट्रू। ये बिल्कुल सही बात है। टास्क व्यू से जो है आप एक डेस्कटॉप से दूसरे डेस्कटॉप में जो है ऐप्स को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो इसमें बोला जा रहा है Windows ten automatically changes to the tablet mode if it detects that there is no keyboard attached. मतलब कि विंडोज़ टेन जो है वो टैबलेट मोड में जो है कंप्यूटर को ऑटोमेटिक चेंज कर देती है अगर उसे लगता है कि वहाँ पे कोई भी कीबोर्ड अटैच किया हुआ नहीं है। तो इस स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो ये भी ट्रू हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है the reading mode of Microsoft Edge open the web page with only pictures display.
मतलब कि जो रीडिंग मोड होता है माइक्रोसॉफ्ट एज में, जो ब्राउजर होता है, जो कि मैंने आपको प्रैक्टिकली करके भी दिखाया था, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो रीडिंग मोड होता है इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, जो वेब पेज होता है वो सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, इमेजेस को डिस्प्ले करता है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। जो रीडिंग मोड होता है वो सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट को डिस्प्ले करता है, ना कि इमेजेस को। तो इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला जा रहा है Windows Hello enables you to perform quick actions such as adjusting the screen brightness. भाई विंडोज हेलो की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, कुछ क्विक एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि कंप्यूटर की ब्राइटनेस वगैरह को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी जो है वो पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि विंडोज हेलो जो फीचर है इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, सिक्योरिटी को एनहांस करते हैं, जैसे कि फिंगरप्रिंट को सेट करना हो गया, फेस रिकॉग्निशन हो गया, या पासवर्ड वगैरह सेट करना है, तो वो सारी चीज़ें हम विंडोज हेलो की हेल्प से करते हैं, ना कि इस तरीके की सेटिंग जिससे कि हम ब्राइटनेस वगैरह को एडजस्ट कर पाएँ। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इसमें बोला गया है burning a C D and ripping a C D are two entirely different operations. तो यहाँ पे बोला जा रहा है सीडी की बर्निंग करना या फिर सीडी की रिपिंग करना, दोनों जो है डिफरेंट एक्शंस हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है, दोनों ही क्या है, डिफरेंट एक्शन है। देखिए बर्निंग का मतलब होता है जब आप कंप्यूटर से सीडी में डेटा कॉपी करते हैं, और रिपिंग का मतलब होता है कि जब आप सीडी से अपने कंप्यूटर में डेटा ट्रांसफर करते हैं तो उस प्रोसेस को बोला जाता है रिपिंग। तो दोनों ही जो है डिफरेंट एक्शंस हैं। तो इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया है इस चैप्टर का बी सेक्शन, जिसमें कि ट्रू फॉल्स थे। अब बात करते हैं इस चैप्टर के सी सेक्शन की, जिसमें कि आपके एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें बोला गया है Siya want to burn her favourite songs on a C D slash D V D, which utility program should she use. तो यहाँ पे बोला जा रहा है जो सिया है वो बर्न करना चाहती है अपने कंप्यूटर के सॉन्ग्स को सीडी पे, तो इस काम के लिए जो है उसे विंडोज़ टेन की कौन सी यूटिलिटी को यूज़ करना चाहिए। तो इसका बहुत सिंपल सा आंसर हो जाएगा, इस काम के लिए वो यूज़ कर सकती है विंडोज़ मीडिया प्लेयर का, जो कि मैंने आपको बताया भी था कि किस तरीके से विंडोज़ मीडिया प्लेयर में आप जो है वन कर सकते हैं अपने सॉन्ग्स को डी वी डी या फिर सीडी पे। तो इसका आंसर हो जाएगा Siya should use Windows Media Player. बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। इसमें बोला जा रहा है Kriti want to make her system more secure through biometric login, which feature of Windows ten can help her to do so. तो यहाँ बोला जा रहा है कृति जो है वो अपने कंप्यूटर को और ज़्यादा सिक्योर करना चाहती है बायोमेट्रिक लॉगिन के थ्रू, तो इस काम के लिए उसे कौन से फीचर का यूज करना चाहिए विंडोज टेन के। तो इसका बहुत सिंपल सा आंसर हो जाएगा, ऑलरेडी मैं जो है इतनी बार बोल ही चुका हूँ, इस काम के लिए वो यूज कर सकती है विंडोज हेलो फीचर को। यहाँ पे इस तरीके से आप लिख देंगे विंडोज हेलो। तो इस तरीके से ही हमने कंप्लीट कर लिया है इस चैप्टर का सी सेक्शन, जिसमें कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस थे। अब बात करेंगे इस चैप्टर के डी सेक्शन की, जिसमें कि एम सी क्यू क्वेश्चंस हैं। तो चलिए इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पे पहले क्वेश्चन की।
इसमें बोला गया है you can customize mouse setting by selecting the dash option in the control panel. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि कंट्रोल पैनल के कौन से ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप क्या कर सकते हैं, माउस के सेटिंग्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो ऑप्शंस है फाइल एक्सप्लोरर, माउस और सी है डिवाइस एंड प्रिंटर्स। तो इसका आंसर हो जाएगा बी माउस। माउस के नाम से जो है वहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो जो माउस की सेटिंग्स होती हैं उनको आप कस्टमाइज कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। इसमें बोला जा रहा है the dash display alerts for your device and all the apps in the slide out pane on the right side of the desktop. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि सभी ऐप्स के लिए या फिर आपके डिवाइस के लिए अलर्ट्स जो है वो राइट साइड के डेस्कटॉप में आते हैं। तो यहाँ पे जो एरिया होता है उसको क्या बोला जाता है? तो ऑप्शंस है टैबलेट मोड, बी है एक्शन सेंटर और सी है टास्क व्यू। तो इसका आंसर भी जो है आपका बी हो जाएगा, एक्शन सेंटर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है the dash is a new feature in Windows ten which enables you to organize the application running on your computer. तो यहाँ बोला जा रहा है कि विंडोज टेन का एक न्यू फीचर है जो कि आपको ये फैसिलिटी देता है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं उन एप्लीकेशंस को जो आपके कंप्यूटर पे रनिंग में है। तो इसके आंसर के लिए ऑप्शंस हैं टास्क व्यू, बी है एक्शन सेंटर और सी है कॉर्टाना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा A task view. Task view की हेल्प से जो आप उन सारे एप्लीकेशंस को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जो कि बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है dash in Windows ten helps you to quickly find information on the internet. भाई कौन सा ऐसा फीचर विंडोज टेन में जिसकी हेल्प से जो आप क्विकली इंटरनेट पर इंफॉर्मेशन को फाइंड कर सकते हैं? तो ऑप्शन है कंट्रोल पैनल, कॉर्टाना और सी है माउस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी कॉर्टाना। कॉर्टाना फीचर की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, क्विकली जो है कोई भी चीज़ फाइंड कर सकते हैं इंटरनेट पे, या फिर जो है किसी भी एप्लीकेशन को आप ओपन भी करा सकते हैं। तो इसको भी जो है मैंने आपको प्रैक्टिकली करके दिखाया था। जब इस चैप्टर को मैंने आपको एक्सप्लेन करा था तो कॉर्टाना का जो फीचर है वो मैंने आपको बताया था कि उसको आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो इसमें बोला गया है dash is a power saving state where in computer does not turn off completely. मतलब कि यहाँ बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा पावर सेविंग मोड है जहाँ पे कि कंप्यूटर जो है पूरी तरीके से टर्न ऑफ नहीं होता है। तो ऑप्शंस हैं, ए है आपका हाइपरलिंक मोड, बी है पावर ऑफ और सी है आपका स्लीप मोड। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, स्लीप मोड। स्लीप मोड में जो आपका कंप्यूटर पूरी तरीके से ऑफ नहीं होता है। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया इस चैप्टर का डी सेक्शन, जिसमें कि आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के ई सेक्शन को, जिसमें कि कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। इसमें बोला गया है what is the use of Windows media player. भाई कंप्यूटर में जो विंडोज मीडिया प्लेयर होता है इसका यूज क्या होता है? तो इसको मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखा चुका हूं। तो आंसर की अगर हम बात करें तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं, विंडोज मीडिया प्लेयर की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं या फिर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं किसको, डिजिटल मीडिया फाइल्स को। मतलब कि जैसे सॉन्ग्स हो गए या फिर वीडियोज हो गए, तो इस तरीके की जो मीडिया होती है उनको आप रन कर सकते हैं या फिर उनको ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं किसको, सी डी या डी वी डी को। मतलब कि सी डी या डी वी डी से डेटा को अपने कंप्यूटर में भी ले सकते हैं और अपने कंप्यूटर से जो है सी डी डी वी डी पे भी डेटा कॉपी कर सकते हैं विंडो मीडिया प्लेयर की हेल्प से। तो इस तरीके से हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है difference between ripping and burning. तो इन दोनों टर्म का मीनिंग जो है मैं आपको ऑलरेडी इतनी बार बता चुका हूँ, मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आप जो है इसका आंसर खुद भी लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी जो है मैं यहाँ पे आपको आंसर दिखा देता हूँ। देखिए अगर हम बात करें रिपिंग की, तो रिपिंग का मतलब होता है सी डी से डेटा कॉपी करना, किसमें, कंप्यूटर में। जब आप सी डी से डेटा को कंप्यूटर में कॉपी करते हैं तो उस प्रोसेस को बोला जाता है रिपिंग। और बर्निंग का मतलब होता है जब आप कंप्यूटर से सेव करते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को किस पे, सी डी या डी वी डी पे। मतलब कि डेटा को कॉपी कर रहे हैं कंप्यूटर से किस पे, सी डी या डी वी डी पे, तो उस प्रोसेस को बोला जाता है बर्निंग। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है what is the use of Windows hello feature. जो विंडोज़ का हेलो फीचर है इसका यूज़ क्या होता है। तो इसको भी इतनी बार डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप चाहें तो आंसर खुद से भी लिख सकते हैं। अगर आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो देखी होगी तो आप जो इसका आंसर बहुत ईजिली लिख पाएंगे, लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मैं यहाँ पर आपको आंसर दिखा देता हूँ। देखिए विंडोज़ हेलो जो फीचर है माइक्रोसॉफ्ट का, इसकी हेल्प से जो आप क्या कर सकते हैं, बायोमेट्रिक सिस्टम को सेट कर सकते हैं। मतलब कि बायोमेट्रिक जो है अपने सिस्टम में इनेबल कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट वगैरह लगा सकते हैं, या फिर जो है पिन वगैरह को सेट कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो फेस रिकॉग्निशन को भी वहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं फेस से अनलॉक करना अपने कंप्यूटर को तो वो भी कर सकते हैं विंडोज़ हेलो फीचर का यूज़ करके। तो इस तरीके से हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया है write the steps to create a new desktop. अगर आपको एक न्यू डेस्कटॉप क्रिएट करना है तो उसके लिए स्टेप्स क्या होंगे। तो आंसर की बात कर लेते हैं। देखिए डेस्कटॉप को क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो टास्क बार पे जाके टास्क व्यू वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे एप्लीकेशन खुल जाएंगे जो कि आपके रनिंग में होंगे, और साथ साथ वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा न्यू डेस्कटॉप के नाम से एक बटन। इस बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो नया डेस्कटॉप जो है वो आपका क्रिएट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है ये आंसर आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको शॉर्ट में भी करके लिख सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग अगर आप लिखना चाहते हैं तो वो लिख सकते हैं। देखिए उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बस मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से क्रिएट किया जाता है डेस्कटॉप को। तो उसको अगर आप चाहें तो अपनी लैंग्वेज में भी डिफाइन कर सकते हैं, बस स्टेप्स जो हैं वो आपके सही होने चाहिए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला गया है how many power saving modes are available in Windows ten, discuss any one. तो कितने पावर सेविंग मोड्स जो हैं विंडोज टेन में होते हैं और किसी एक को आपको बताना है। तो चलिए बात करते हैं इसके आंसर की। तो देखिए विंडोज़ टेन में जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया, दो पावर सेविंग मोड होते हैं जो कि है आपका स्लीप मोड और हाइबरनेट मोड। ये दो पावर सेविंग मोड होते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करें हाइबरनेशन मोड की, तो हाइबरनेशन में क्या होता है, जो आपका कंप्यूटर होता है वो शट डाउन हो जाता है, जिससे कि आपके कंप्यूटर की जो पावर होती है वो सेव होती है। और जैसे ही आप कंप्यूटर को दोबारा से ऑन करते हैं तो क्या होता है, कंप्यूटर वहीं से स्टार्ट हो जाता है जहाँ पे आपने लास्ट टाइम छोड़ा था। और इसमें होता क्या है, जब कंप्यूटर शट डाउन होता है तो सबसे पहले जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो ओपन होते हैं वो सारे के सारे आपके सेव हो जाते हैं हार्ड डिस्क में, जिससे कि जो कंप्यूटर है वो प्रॉपर तरीके से शट डाउन हो सके और जो पावर है वो आपकी सेव हो जाए। तो इस तरीके से आपका हाइबरनेट मोड होता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर हाइबरनेट मोड की जगह पे स्लीप मोड भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बोला नहीं गया है कि आपको कौन सा मोड लिखना है। आप चाहें तो स्लीप मोड भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो हाइबरनेट मोड भी लिख सकते हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर सिक्स। और इस क्वेश्चन में बोला गया है how is the disk cleanup feature useful. भाई डिस्क क्लीनअप फीचर जो होता है विंडोज टेन का वो किस तरीके से यूजफुल है। तो देखिए बात करते हैं आंसर की। तो जो डिस्क क्लीनअप फीचर है इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं अननेसेसरी फाइल्स को। जो भी आपके कंप्यूटर में टेम्परेरी फाइल्स होती हैं, जैसे कि इंटरनेट की फाइल है या ऑफलाइन पेजेस हैं, इस तरीके की बहुत सारी फाइल जो है वो कंप्यूटर में स्टोर हो जाती हैं जिनका कोई यूज नहीं होता है। तो ऐसी अननेसेसरी फाइल्स को जो है आप डिस्क क्लीनअप फीचर का यूज करके क्या कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर से रिमूव कर सकते हैं। और आपके कंप्यूटर की जो डिस्क स्पेस होगी वो क्या हो जाएगी, फ्री हो जाएगी और साथ साथ आपका कंप्यूटर जो है वो थोड़ा फास्ट हो जाएगा, क्योंकि ऐसी जो जंक फाइल्स होती हैं इनकी वजह से कंप्यूटर की जो परफॉर्मेंस होती है वो स्लो हो जाती है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। तो स्टूडेंट इसी के साथ जो है हमने इस चैप्टर के सारे के सारे question answer डिस्कस कर लिए हैं। मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गए होंगे। अगर आप लोगों का कोई डाउट रहा तो आप लोग कमेंट करके पूछ लेना। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 6 के कंप्यूटर के किसी और चैप्टर को। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.